Hi friends, मैं मीत वेलकम करती हूँ आप सभी का आपके अपने official YouTube channel technical government job all over India पर। आज मैं आप सबके लिए एक बिग अपडेट लेकर आई हूँ जो कि जीजीएल की तरफ से आ चुका है। जीजीएल ने न्यू नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है। सो किस तरह अप्लाई करना है, कौन कौन सी वैकेंसीज आउट हुई है, मैं आपको सारा इस वीडियो में क्लियर करूंगी। आप वीडियो को पूरा ज़रूर से देखना। इसी तरह से आप चाहते हैं हर एक रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, चाहे इंडिया में आप किसी भी राज्य के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, और हर एक क्वालिफिकेशन की वैकेंसी चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, इससे आपको हर एक नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहेगा। चलिए अब हम बात करते हैं लेटेस्ट जो रिक्रूटमेंट आई हुई है जीजीएल की तरफ से, उसके बारे में किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है आपके लिए ढूंढ ढूंढ कर मैं अपडेट लेकर आती हूँ, तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जीजीएल की जो रिक्रूटमेंट आई हुई है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जीजीएल है क्या। तो जीजीएल एक वेंचर है, ज्वाइंट वेंचर है किसका, आईओसीएल और गेल का। तो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आ चुकी है जिसमें आपका कोई एग्जाम नहीं होगा, कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी है। प्लस पॉइंट है आपके लिए, जहाँ पे कोई फ़ी ही नहीं देनी है और आप एलिजिबल है, तो मेरे ख्याल से अप्लाई तो ज़रूर करना चाहिए आपको। तीन तरह की वैकेंसीज है जिनको आउट कर दिया गया है और सैलरी पैकेज बहुत अच्छा है इस बार आपका। सैलरी पैकेज जो आपका रहेगा इसमें फाइव लाख है, मतलब आपकी अगर पर मंथ की मानी जाए तो फोर्टी फोर थाउजेंड के अराउंड आपकी पर मंथ सैलरी इसमें रहेगी। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास आ चुकी है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें, सिलेक्शन प्रोसीजर जो ये वैकेंसीज आउट की गई हैं इसमें वैसे मेंशन नहीं किया है, लेकिन जिस हिसाब से नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है उसके अकॉर्डिंगली आपकी जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा वो इंटरव्यू हो सकती है। वैसे इन्होंने अभी मेंशन तो नहीं किया है, अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। अब हम बात करते हैं कौन कौन सी वैकेंसीज है। सबसे पहले ही मैंने आपको बता दिया ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है इनके पोर्टल पे जाके, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दिया हुआ है। फ़ी आपको कोई पे नहीं करनी है, सैलरी भी मैंने आपको डिस्कस कर ही लिया ऑलरेडी। अब हम बात करते हैं वैकेंसीज कौन कौन सी है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात, ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले जो पोस्ट आउट की गई है ऑफिसर फायर एंड सेफ्टी की है। जिन कैंडिडेट ने BE, BTech fire and safety में की हुई है तो वो एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। अभी हम फर्स्ट पोस्ट की बात कर रहे हैं जिसमें 60% मार्क्स के साथ अगर आपने की है आप एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर अगर आपने एम ई, एम टेक या उससे अबव आपके पास क्वालिफिकेशन है तब भी आप एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है officer project management and operations में है। इसके लिए आपने बीई, बीटेक इलेक्ट्रिकल में या फिर मैकेनिकल में की है और आप एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ अगर आपने की है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। Officer project maintenance and operations के लिए हम बात कर रहे हैं और इस वाली पोस्ट के लिए जिन्होंने गेट क्वालिफाई किया हुआ है 2020 में वो एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। तीनों पोस्ट की अलग अलग कंडीशन है। अब हम बात करते हैं थर्ड पोस्ट कौन सी आई हुई है।
Third post जो है वो आई हुई है ऑफिसर प्रोक्योरमेंट एंड कॉन्ट्रैक्ट की है। इसके लिए भी एलिजिबल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने बीई बीटेक की हुई है इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन में, वो एलिजिबल रहने वाले हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा 60% मार्क्स के साथ अगर आपने की है अप्लाई कर सकते हैं। जो सेकंड पोस्ट मैंने आपके आपको बताई है उसके लिए भी उन्होंने गेट क्वालिफाइड मांगा हुआ है 2020 में जिन्होंने किया हो। थर्ड पोस्ट जो मैंने आपको बताई है उसके लिए भी 2020 गेट क्वालिफाइड कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा जो नोटिफिकेशन लिंक है वो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। और इन्होंने ज़्यादा टाइम नहीं दिया है, जब आप मेरी वीडियो देख रहे हैं उसके बाद पाँच दिन के अंदर आपको अप्लाई कर लेना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड कर दिया है ऑनलाइन अप्लाई करने का एंड नोटिफिकेशन का। अच्छे से पहले आपने रीड करना है, फिर जाके आपने अप्लाई करना है। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा जो वैकेंसीज आई हुई है वो आप हमारी साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.